नमस्कार, daily PCS GK में आपका स्वागत है। शुरुआत करते हैं अभ्यास प्रश्न से। हमारा प्रश्न था, अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस कब मनाया जाता है? आपके विकल्प थे 21 मार्च, 18 अप्रैल, 10 जनवरी या 16 अक्टूबर। इसका सही उत्तर है विकल्प ए 21 मार्च। हर साल 21 मार्च को संयुक्त राष्ट्र द्वारा अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस मनाया जाता है। इसकी थीम वन और स्वास्थ्य है। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 2012 में 21 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस घोषित किया था। इसका मकसद सभी प्रकार के वनों के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाना है। इसके आयोजकों में संयुक्त राष्ट्र वन फोरम एवं खाद्य और कृषि संगठन शामिल हैं। चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। और पहला प्रश्न है, रानी की गर्ल्स हॉकी टर्फ स्टेडियम कहां पर है? A Raebareli, B Lucknow, C Jaipur या फिर डी रांची। इसका सही उत्तर है विकल्प ए रायबरेली। भारतीय हॉकी स्टार रानी रामपाल के नाम पर रायबरेली में स्टेडियम बनाया गया है और यह सम्मान पाने वाली वह पहली महिला खिलाड़ी बन गई हैं। एमसीएफ रायबरेली का नाम अब रानी की गर्ल्स हॉकी टर्फ रखा गया है। रानी ने इस साल की शुरुआत में दक्षिण अफ्रीका के दौरे के दौरान भारतीय टीम में वापसी की थी। तब उन्हें 22 सदस्यीय टीम में शामिल किया गया था। इससे पहले उन्होंने 2021-2022 में एफआईएच प्रो लीग खेला था, जिसमें उन्होंने 250 अंतर्राष्ट्रीय मैच पूरे किए। रानी रामपाल ने 2009 में अपने डेब्यू के बाद से भारत के लिए 250 से अधिक अंतर्राष्ट्रीय मैच खेले हैं। रानी भारत की 2017 में महिला एशियाई कप खिताब जीतने वाली टीम का हिस्सा थीं। उन्होंने टोक्यो 2020 ओलंपिक में ऐतिहासिक चौथे स्थान पर रहने वाली भारतीय महिला हॉकी टीम का नेतृत्व किया था। यानी रामपाल को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न और पद्मश्री पुरस्कार प्राप्त हो चुका है। रानी ने जकार्ता में 2018 में एक रजत और इंचियोन 2014 में एक कांस्य पदक जीता था। अगला प्रश्न, oneweb india-2 mission के तहत कितने उपग्रहों को प्रक्षेपित किया जाएगा? ए 35, बी 38, सी 36 या फिर डी 40। इसका सही उत्तर है विकल्प सी 36। इसरो 26 मार्च को सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा से oneweb india-2 mission का प्रक्षेपण करेगा।
न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड के साथ एक वाणिज्यिक समझौते के अंतर्गत इसरो ब्रिटेन स्थित नेटवर्क एक्सेस एसोसिएट्स लिमिटेड के बहत्तर उपग्रह प्रक्षेपित करेगा और इन्हें लो अर्थ ऑर्बिट में स्थापित करेगा। New space India limited ISRO की वाणिज्यिक शाखा है। पिछले वर्ष 23 अक्टूबर को एल वी एम तीन एम टू प्रक्षेपण वाहन द्वारा 36 उपग्रह प्रक्षेपित किए गए थे। अब इस दूसरे मिशन के अंतर्गत लगभग 5805 किलोग्राम वजन के 36 उपग्रह L V M three M three प्रक्षेपण वाहन द्वारा स्थापित किए जाएंगे। एल वी एम थ्री के पांच सफल मिशन हैं, जिनमें चंद्रयान टू मिशन भी शामिल है। उपग्रह विश्व की विभिन्न दिशाओं तक अंतरिक्ष ब्रॉडबैंड इंटरनेट सेवा प्रदान करते हैं। प्रक्षेपण के बाद एक्सेस एसोसिएट्स लिमिटेड के पास अंतरिक्ष में 600 से अधिक उपग्रह हो जाएंगे, जो विभिन्न देशों में अंतरिक्ष सेवा से इंटरनेट प्रदान करेंगे। अगला प्रश्न, bihar diwas कब मनाया जाता है? 21 मार्च, 22 मार्च, 23 मार्च, 24 मार्च। इसका सही उत्तर है विकल्प बी 22 मार्च। 22 मार्च को bihar diwas मनाया जाता है। यह दिवस 22 मार्च 1912 को बंगाल से अलग एक नए राज्य के गठन की स्मृति में मनाया जाता है। 2023 में बिहार अपना 111वां स्थापना दिवस मना रहा है। इस बार इस दिवस की थीम है युवा शक्ति बिहार की प्रगति। बिहार सरकार ने वर्ष 2010 से राज्य का स्थापना दिवस मनाने का निर्णय लिया था। इसका उद्देश्य राज्य के गौरव को बहाल करना और राज्य के नागरिकों में प्रादेशिक भावना को जागृत करना। अगला प्रश्न, इंटरपोल का मुख्यालय कहाँ है? स्विट्जरलैंड, ऑस्ट्रिया, जर्मनी, फ्रांस। इसका सही उत्तर है विकल्प डी फ्रांस। वैश्विक पुलिस निकाय इंटरपोल ने मेहुल चौकसी के खिलाफ जारी रेड नोटिस को रद्द कर दिया। आइए जानते हैं इंटरपोल के बारे में। इसे वर्ष 1923 में सुरक्षित सूचना साझाकरण मंच के रूप में स्थापित किया गया था, जो विभिन्न पुलिस बलों से प्राप्त सूचनाओं के संग्रहण और प्रसार के माध्यम से विश्व भर में पुलिस बलों की आपराधिक जांच की सुविधा प्रदान करता है। इंटरपोल के सदस्य देशों की संख्या एक सौ पचानवे है। भारत 15 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को इसका सदस्य बना। यह विभिन्न क्षेत्रों में अपराधियों और पुलिस को रडार के तहत आने वाले लोगों की गतिविधियों पर नजर रखता है। उन पुलिस बलों को सुझाव देता है जिन्होंने या तो इंटरपोल की सहायता मांगी है या जो उसके पास उपलब्ध विवरणों से लाभान्वित हो सकते हैं। अगला प्रश्न, ज्वार भाटे के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है? ए, लघु ज्वार तब आता है जब सूर्य और चंद्रमा एक दूसरे के लंबवत होते हैं। बी, वृहत ज्वार तब आता है जब सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी एक सीधी रेखा में होते हैं। सी, सामान्य ज्वार लघु ज्वार से छोटे होते हैं। डी, उच्च ज्वार और निम्न ज्वार के बीच का समय जब जल स्तर गिरता है उसे भाटा कहते हैं। इसका सही उत्तर है विकल्प सी, सामान्य ज्वार लघु ज्वार से छोटे होते हैं। सूर्य और चंद्रमा की गुरुत्वाकर्षण बलों के कारण समुद्री जल स्तर में वृद्धि और गिरावट को ज्वार कहते हैं।
ज्वार द्वारा उत्पन्न समुद्री लहरें ज्वारीय लहरें कही जाती हैं। समुद्री जल स्तर का बढ़ना और तट की ओर इसकी गति ज्वार कहलाती है। परिणामतः उच्च जल स्तर उच्च ज्वार जल के रूप में जाना जाता है। समुद्री जल स्तर का घटना और समुद्र की ओर इसकी गति भाटा कहलाती है। परिणामतः निम्न जल स्तर निम्न ज्वार जल के रूप में जाना जाता है। अब जानते हैं वृहद ज्वार भाटा के बारे में। बृहद ज्वार तब होता है जब सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी लगभग एक ही सीध में होते हैं। ऐसे उच्च ज्वारों को वृहद ज्वार भाटा कहा जाता है। सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी के एक ही सीध में होने की स्थिति को युति व्युति कहते हैं। इस स्थिति में सूर्य और चंद्रमा का संयुक्त गुरुत्वाकर्षण बल एक साथ काम करता है और इस प्रकार वृहद ज्वार आता है। ऐसे ज्वारों की ऊंचाई सामान्य ज्वारों से 20% ज्यादा होती है। ऐसे ज्वार महीने में दो बार पूर्णिमा और अमावस्या को आते हैं और उनका समय निश्चित होता है। अब जानते हैं लघु ज्वार भाटा के बारे में। सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी हर महीने के सातवें या आठवें दिन समकोणीय स्थिति में आते हैं। इस प्रकार ज्वार उत्पन्न करने वाले बल विपरीत दिशा में कार्य करते हैं। परिणामतः लघु ज्वार होता है। ऐसे ज्वार जो ऊंचाई में सामान्य ज्वारों से कम होते हैं लघु ज्वार कहे जाते हैं। सामान्यतः लघु ज्वारों की ऊंचाई सामान्य ज्वारों से 20% कम होती है। अतः विकल्प सी सही है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत में ओडिशा का मैंग्रोव आवरण क्षेत्रफल सबसे अधिक है। दूसरा, सुंदरवन डेल्टा विश्व का एकमात्र मैंग्रोव वन है जहां बाघों का निवास है। उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? आपके विकल्प हैं केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक और ना ही दो। इसका सही उत्तर है विकल्प बी, केवल दो। मैंग्रोव विश्व के उष्णकटिबंधीय और उपोष्णकटिबंधीय क्षेत्रों के लवण सहिष्णु पादप समुदायों का एक विविध समूह है। राज्यों और संघ शासित प्रदेशों में पश्चिम बंगाल में मैंग्रोव आवरण का उच्चतम प्रतिशत क्षेत्र मौजूद है, जबकि उसके बाद गुजरात और अंडमान निकोबार द्वीप समूह का स्थान है। अतः कथन एक सही नहीं है। सुंदरवन गंगा, ब्रह्मपुत्र और मेघना नदियों को डेल्टा पर बंगाल के खाड़ी के तटीय क्षेत्र में एक विशाल वन पारिस्थितिकी तंत्र है। सुंदरबन डेल्टा विश्व का एकमात्र ऐसा मैंग्रोव जंगल है जहां बाघों का निवास है। अतः कथन दो सही है। सुंदरबन क्षेत्र वर्ष 2020 में चक्रवात अम्फान द्वारा बुरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गया था। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा उपद्वीप समूह Lakshadweep द्वीप समूह में शामिल नहीं है? ए अमनी द्वीप समूह, बी लक्कादीव द्वीप समूह, सी मिनिकॉय द्वीप समूह या फिर विकल्प डी कमोर्टा द्वीप समूह।
इसका सही उत्तर है विकल्प डी, कमोर्टा द्वीप समूह। आइए जानते हैं Lakshadweep के बारे में। यह एक द्वीप समूह है जिसमें 36 द्वीप शामिल हैं। इसकी राजधानी कवरत्ती है। यह लगभग 32 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश है। यह एक प्रशासक के माध्यम से सीधे केंद्र के नियंत्रण में होता है। इसके अंतर्गत कुल तीन उपद्वीप समूह शामिल हैं: अमनीदीवी द्वीप समूह, लक्कादीव द्वीप समूह और मिनिकॉय द्वीप समूह। अतः विकल्प डी सही है। अमीन द्वीप द्वीप समूह सबसे उत्तर में है, जबकि मिनिकॉय द्वीप समूह सबसे दक्षिण में है। यहाँ के सभी छोटे द्वीप प्रवाल मूलक हैं और ये चारों तरफ से फ्रिंजिंग रीफ से घिरे हुए हैं। पिट्टी द्वीप में एक पंछी अभयारण्य है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किसका उपयोग खांसी की दवाई में किया जाता है? A ethanol, B propanol, C butanol या फिर डी टेक्सानॉल। इसका सही उत्तर है विकल्प A ethanol. Ethanol C two H five O H का उपयोग खांसी की दवाई और टॉनिक में किया जाता है क्योंकि यह एक बहुत अच्छा विलायक होता है। इसे ethyl alcohol, grain alcohol, drinking alcohol, spirit या केवल अल्कोहल भी कहा जाता है। यह एक कार्बनिक रासायनिक यौगिक होता है। ethanol एक मामूली विशिष्ट गंध के साथ एक अस्थिर, ज्वलनशील, रंगहीन द्रव होता है। यह एक मनोसक्रिय पदार्थ मनोरंजक दवा होती है और मादक पेय में एक सक्रिय संघटक होता है। ब्यूटेनॉल का रासायनिक सूत्र C four H nine O H होता है। यह हाइड्रोलिक तरल पदार्थ बनाने में, जानवरों के लिए दवाओं में वसा, मोम, चपड़ा, रेजिन, गोंद और वार्निश के लिए विलायक के रूप में उपयोग किया जाता है। और प्रोपेनॉल का रासायनिक सूत्र C H three C H two C H two O H होता है। आमतौर पर प्रोपेनॉल का उपयोग एंटीफ्रीज, लाभ फॉर्मूलेशन, साबुन, डाई समाधान, विंडो क्लीनर और अन्य के उत्पादन के लिए किया जाता है। अगला प्रश्न, gandhamardan hills रेंज किस राज्य में स्थित है? A Jharkhand, B Paschim Bengal, C Odisha, D Chhattisgarh. इसका सही उत्तर है विकल्प सी ओडिशा। हाल ही में ओडिशा ने gandhamardan hill रेंज को जैव विविधता विरासत स्थल घोषित किया है। इसके साथ ही यह राज्य का तीसरा जैव विविधता विरासत स्थल बन गया है। सरकार द्वारा यह निर्णय यहाँ बॉक्साइट खनन के खिलाफ लोगों के अत्यधिक प्रतिरोध के लंबे अरसे के बाद लिया गया है। राज्य का पहला बीएचएस गंधमाल जिले में मंदसुरु गॉर्ज को 2019 में अधिसूचित किया गया था। इसके बाद 2022 में गजपति जिले में महेंद्रगिरी पहाड़ियों को दूसरा, बीएचएस अधिसूचित किया गया। अब बात करते हैं गंधमर्दन पहाड़ी श्रृंखला की। यह 18,000 हेक्टेयर से अधिक में बारगढ़ और बलांगीर जिले में विस्तृत है। विभिन्न औषधियों पौधों की प्रचुरता के कारण यह ओडिशा के आयुर्वेदिक स्वर्ग के रूप में प्रसिद्ध है। इस पारिस्थितिकी तंत्र में पौधों और जानवरों की कई प्रजातियां पाई जाती हैं। यहाँ स्थित नरसिंहनाथ मंदिर और हरिशंकर मंदिर ओडिशा के बड़े तीर्थ स्थल और ऐतिहासिक स्मारक हैं। अगला प्रश्न, वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट किसके द्वारा प्रकाशित की जाती है? ए यूएनईपी के द्वारा, बी यूएनएसडीएसएन के द्वारा, सी आईएमएफ के द्वारा या फिर डी डब्ल्यूटीओ के द्वारा। इसका सही उत्तर है विकल्प बी यूएनएसडीएसएन के द्वारा। हाल ही में वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2023 जारी की गई। वहीं इसमें भारत को 126वीं रैंक हासिल हुई है, जो पिछली बार 136 थी। इसमें फिनलैंड लगातार छठे वर्ष दुनिया के सबसे खुशहाल देश के रूप में शीर्ष पर है, जबकि अफगानिस्तान दुनिया के सबसे दुखी देश के रूप में सबसे निचले पायदान पर रहा। यह इस रिपोर्ट का ग्यारहवां संस्करण है। वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट के बारे में जानते हैं। यह एक वार्षिक रिपोर्ट है। इसे UN sustainable development solutions network द्वारा प्रकाशित किया जाता है। यह रिपोर्ट पहली बार 2012 में जारी की गई थी। यह दुनिया के देशों को विभिन्न मानकों के आधार पर रैंकिंग प्रदान करती है, जिसमें राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय पहलू शामिल हैं। चलिए अब देखते हैं अभ्यास प्रश्न। विश्व मौसम विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? ए 22 मार्च, बी 23 मार्च, सी 24 मार्च या फिर डी 25 मार्च। इसका सही उत्तर कमेंट्स बॉक्स में देना ना भूलें। मिलते हैं नए सेशन में, तब तक के लिए नमस्कार।